अज्टे प्रदीप मुले इंटरवेंशन डेडियर आज इस फॉम न्यू डेली इंडिया आज हम लोग बात करने वाले हैं जो यूट्रस के जो फाइब्राइड होते हैं जिसको रस्वली भी बहते हैं उसका बेस्ट नॉन सेट्रीकल टीटमेंट क्या होता है तरीके तो बहुत सारे हैं पर नॉन सेट्रीकल टीटमेंट होता है जिसको बोलते हैं यूट्राइन आर्टरी एंबोलाजेशन यह जो तरीका होता है इसमें सिर्फ एक दिन का हॉस्पिटलाजेशन होता है एक दिन से भरती रहना होता है और यह होगा सिर्फ माइल्ड अनेस् HOTE है, Uterine Attery Embolization, जैसे हम लोग करते हैं? जैसे Angiography होता है, उस तरीके से ही हम लोग एक ग्रॉइन में एक आर्डरी होती है जिसको बलते है फिमरन आर्डरी उसके अंदर जाते हैं जतने फाइब्रोएट यह समें च्छोटे दाने चीर्प वे करते हैं तो यह सास्जू फाइब्रोएट के प्लेट सुप्लाई को लिफ की ब्लट सुप्ल्य को बंद कर दाता, जितने रिवरणे, वह सब फिरिंक होना चालो हो जाते हैं चै Waar आशीयुवागिज भी आठीज इसका जन चालो होता है चोटा जो फिर्शिंचियु ठीज कोपने बड़ा हो गार अलगने तो आइस तरीके से तरीके से यह www.indianinterventionradioji.com और या तो आप मेरे को WhatsApp भी कर सकते हैं, मेरा मोबाइल नमबर है 9810492778 Thank you very much